हे गाइस, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस USB hub के बारे में। अभी आप सोच के कंफ्यूज हो गए कि ये USB hub है कैसा एंड कैसे चलता है ना, काफ़ी बढ़िया है। अब देखते हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन। तो देखिए ये वाला USB hub है। आपको अगर इसे परचेसिंग करना है ना तो लिंक तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब एग्जैक्टली ऐसे ही आएगा, ऐसे नहीं, थोड़ा बहुत कंपनी अलग हो सकता है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब ये है USB 2.0 and support करता है पाँच सौ जी बी तक। अब कैसे कैसे कनेक्ट किया जाता है वो आप यहाँ पे देख ही सकते हो, ठीक है। तो ये अलग से मैं बताने नहीं वाला, और आप जो है इसे आराम से पढ़ सकते हो बाद में स्क्रीनशॉट लेकर के। अब इसके साथ में आपको एक वायर मिलती है। बेसिकली यहाँ पे आपको हर एक बटन मिल जाता है, हर एक USB के लिए स्पेशल बटन, उसके साथ में कुछ एलईडी मिलता है। एंड साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ से एक कनेक्टर भी आपको मिल जाता है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हम जो है इसे कनेक्ट करेंगे अपने लैपटॉप के USB पोर्ट में। आप चाहो तो इसे पावर बैंक से भी कनेक्ट कर सकते हो, जैसे आपको अच्छा लगता है। अब जैसे मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है तो ये पूरा का पूरा ऑन हो चुका है यहाँ पे, ठीक है ना। तो मैं क्या करूँगा, जैसे मैं एक एक बंद करूँगा तो यहाँ से जो एलईडी है आप देख सकते हो वो किस तरीके से जो है यहाँ पे बंद होते जाते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इन लाइट्स को यहाँ पे जो है इंस्टॉल करने वाला हूँ, मतलब कि यहाँ पे लगाने वाला हूँ, ताकि हमें देखने मिले कि ये कैसा लगता है ओवरऑल। अब देखिए जैसे मैंने इसके अंदर ये लाइट लगा दिया है तो मैं इसे ऑन करता हूँ, वाओ क्या ज़बरदस्त दिखता है। अब उसी तरीके से मैं इसे साइड में तो यहाँ पे नहीं लगा सकता, इसलिए मैं क्या करता हूँ इसे थोड़ा सा एक जो है स्पेस छोड़ करके इसमें लगा देता हूँ। उसके बाद में ये और दो है मेरे पास में। वैसे तो आप मल्टीपल भी यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसे कनेक्ट कर लिया एंड ये फाइनल है तो इसको भी मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। अब कितना है मेरे पास, one two three four, four watt है लगभग। ये इसे भी ऑन कर लेता हूँ, इसे भी ऑन कर लेता हूँ एंड इसे भी ऑन कर लेता हूँ। अब देख सकते हो कि दिखने में भी काफ़ी बढ़िया लगता है ये। अब मैं इसे लाइट्स के लिए यूज़ करूँ, मैं इसे पेन ड्राइव्स के लिए यूज़ करूँ, या फिर मुझे जो अच्छा लगता है उसके लिए मैं इसे इस्तेमाल करूँ। अब पेन ड्राइव्स के लिए इसे इस्तेमाल करने के बाद ये कितना ज़्यादा हद तक चल पाएगा वो तो एक डाउटिंग वाली ही क्वेश्चन है फिलहाल, लेकिन लाइट्स के लिए काफ़ी बढ़िया जो है वो चल जाता है, है ना। तो आप देख ही सकते हो कितना बढ़िया एंड बेहतरीन सा चलता है ये लाइट्स के लिए। तो लाइट्स के लिए तो काफ़ी बढ़िया है ये प्रोडक्ट, मतलब USB hub आप इसे कहोगे तो USB hub है। अब मैं क्या करता हूँ, इसके लाइट्स बंद कर देता हूँ, सब लाइट्स हम इसे करते हैं बंद। बट अभी आप सोचोगे कि इसे हम फिर इस्तेमाल कहाँ पे कर सकते हैं, तो इसे आप इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपके पास में USB के बहुत से ऐसी चीज़ें हैं, जैसे कि आपका माउस है, आपका USB की हार्ड डिस्क है, उसके बाद में USB का आपका कीबोर्ड है, तो वो सभी चीज़ें आपके यहाँ पे कनेक्ट हो सकती है। अभी USB कंट्रोलर भी होते हैं बहुत से लोगों के पास में, तो USB कंट्रोलर्स भी वो आसानी से यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको सेवन ये जो है इनपुट्स देखने मिलते हैं, one two three four five six seven. आप इसे कहो तो इनपुट्स कह सकते हो या फिर आप इसे आउटपुट एंट्री जो भी है वो कह सकते हो। तो ये एक USB hub है जो सेवन इन वन आप कह सकते हो। अब मैंने इसे डिस्कनेक्ट कर लिया है। उसी के साथ में आप इसे जो है आपके जो बोलते हैं हम आपका क्या बोलते हैं उसे, हम्म, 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 पावर बैंक के साथ में भी आसानी से ये कनेक्ट हो जाता है, तो उसके साथ में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे आपको एलईडी इंडिकेशन भी मिल जाते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली भी आप इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो।